दोस्तों सभी को स्वागत है आपके अपने यूटीव चैनल में देखे दोस्तों चोरी करना कोई बाया हाथ का खेल नहीं है इस प्रोफिशन में आगे बढ़ने के लिए आपके बुद्धी कॉटेज होना बेहदी जरूरी है क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ और आप चोरी करने जाब पहुचे तो भाया लेने के देने पड़ जाएंगे और तो और CCTV कैमरा का विश्कार ने तो मानो भाई ऐसे लोग की रोजी ही छीन लियो कैमरे में इनकी चोरी कैद हो जाती है और फिर इनका क्या हाल होता है आप समझी सकते हैं तो चली दिखाते हैं आपको कुछ ऐसे ही चोरों की कैमरे में कैद हुई हरकते हैं आए वीडियो की शुरूरात करते हैं दोस्तों इस चोर कपल के साथ देखिए एक अपल इस जूल्डी शॉप पर गहने खरीदने के इरादे से नहीं बलकि चुराने के इरादे से आये हैं और अपने इस ब्लैन में ये एक हद तक कामया भी हो गए थे जब इन मेडम ने पूरी चालाकी के साथ इस नेकलेस को अपने गिफ्ट के डिपी के अंदर छुपा कर चलने के तयारी कर दी थी लेकिन ये दुकानदार भला कहां पीचे रहने वाला था इसने नेकलेस से एक पट्टी बांध ही होई थी और जैसे ही मेडम लेकर चली इसने तुरंती पीचे की और खिश लिया और अपने कुटे को भी इशारा करके बुला लिया अब मेडम तो भई निकल ली लेकिन इसके साथ आया भाई साब फ़स गए अब इसका जो हाल हुआ होगा आप अंदासा लगा ही सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों एक और बेवकुफ चोर के दरिशन आपको करवाते हैं देखे दोस्तो ये चोर मॉबाइल की दुकान बर बंदूग के नोक पर इस दुकांदार से सारे मॉबाइल एक एक करके ले रहा है जब इसे लगा कि किसरे मुबाइल इसे किसी बैग में डालने चाहिए तो इसनी इसी दुकानदार को ढरा कर एक बैग भी ले लिया लेकिन जैसे ही बैग में मुबाइल डालने शुरू किये गए इस दुकानदार ने बड़ी ही चालाकी के साथ इस चोर को धर दबोचा और इसके बाद जो इसकी कुटाई करी गए भी है उसका लेवल तो आप समझी गया होंगे इसके बाद अब ये जीवन में चोरी करने के नाम से भी कापेगा नमबर थ्री दोस्तों कुछ और एकदम बेवकूफ तो कुछ हस से जादा ही समझदार और सतर्क होते हैं लेकिन हस से जादा कोई भी चीज करना या होना नुकसान दाया की होता है आई एक ऐसे ही चोर से मिलिये ये चोर कुछ जादा ही साथधान होकर चोरी करना चाता था और इसलिए गेट को खोलने के चकर में इसने गेट के औरजे पुरजे ही भई अलग कर दिये और गेट सीधा इसके ओपर ही जा पड़ा इतना भारी गेट और इतना सुखर सा एक चोर सोचे बिचारी क्या दुर्दशा हुई होगी ये देखे दोस्तों इस चोर ने बड़ी ही चालाकी से इस आदमी को चाकू की नोक पर डरा कर इसका बैक शें लिया और आसपस खड़ी सिक्योर्टी गार्ट से भी खुद को बचा कर भागने में कामयाप हो गया लेकिन जैसे ही इमें दर्वाजे पर पहुचा मालूम पढ़ा कि दर्वाजा तो भाई लॉक है कोशुश करने के बाद भी दर्वाजा नहीं खुला बिचारे के हाँ से बैक तो गया ही साथी साथ इन लोगा ने धर के जो पीटा सो अलग आए आपको एक ऐसे चोर से मिलवाते हैं दोस्तों जिसकी चोरी की ट्रिक देखकर आप हसेंगे भी और आपको गुसा भी आएगा इस चोर के दोस्तों चोरी करने का तरीका बिल्कुल नौसिक्यों जासा था देखे पहली ये इस जूरी की दुकान पे आता है और गोर्ड की चेन खरीदने की बात करता है एक दू चेन ट्राइ करने के बाद ये एक चेन को गले में डाल कर चेक करने का नाटक भी करता है और फिर इसे चुरा कर भागने की कोशिश करता है लेकिन इसकी किस्मत इतनी फूटी हुई थी कि दुकानदार मेन दर्वाजे को पहले से ही लॉक कर देता है और इसे चुपचाप भई चेन उतार कर वापस देनी पड़ती है इसकी ये हरकत भई रिकार्ड हो जाती है नमर 6 चली एक और क्लिप आपको दिखाते हैं दोस्तों आप देखे कितना दिमाग लगा कर इस चोर ने इस कूटी जैसी बड़ी चीज इस दुकान से चूरी कर ली लेकिन जब ये दुकान का शटर वापस से बंद करने गया तो इस बिचारे का पाउं ही उसमें जा फसा लाग कोशिश करने के बाद भी जब इसका पैर नहीं निकला तो ये वहीं लेट कर सो गया और फिर अगले दिन पोलिस ने इसके पैर को बाहर निकाल कर जील की सेर करवा दी आये इन भाई सहब से मिलिये जो पूरे चिप टॉप बन कर इस टोर पर चूरी करने की रादे से आते हैं और आते ही रेसेप्शन पर वैटी मैडम को बंदू दिखाते हैं लेकिन स्टाइल मारने के चकर में इनके बंदू के इनके हांस से चूट कर मैडम की तरफ गिर जाती है अलकि इसके बाद भी इनके बुद्धी सीधी नहीं होती और ये काउंटर पर चुड़कर बंदू को उठाने के कोशिश करते हैं लेकिन पिशली बार की तरह ये भी फेल हो जाती है और फिर इन्हें उल्टे पाओं ही भागना पड़ता है और इसकी पैंड भी इसका साथ छोड़तेती है दोस्तों इन सारी क्लिप्स में से कौन सी क्लिप आपको सबसे अधा अजीब और गरीब लगी हमें कॉमेंट करके बताइए वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिए और आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्रेस कीजिए जो से आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशनस आप से मसना हो हम मिलेंगे आपसे एक लिए वीडियो में अपना बहुत ख्यार रखे बबाई टेक केर